Hello everyone, welcome to Unacademy friends. आप लोग सभी लोगों का स्वागत है। मैं Rajesh Sharma आपको पर्यावरण समसामयिकी की क्लास में स्वागत करता हूं and welcome to Unacademy platform, best platform है इंडिया का फ्रेंड। तो बिल्कुल आप लोग ज्वाइन करो इसको। तो लेट्स बिगिन, हम लोग टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड हम लोग बात करेंगे, आज जो टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये पर्यावरण समसामयिकी का एक series चल रहा है फ्रेंड इसमें, और इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे आपका गंगा नदी के लिए ई प्रवाह मानदंड, e flow norm for river Ganga. उसके पहले मैं आपको बता दें Unacademy के बारे में। Unacademy इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, स्पेक्टेकुलर प्लेटफॉर्म है, अनपैरेलल प्लेटफॉर्म है। दो तरह के प्रोग्राम चल रहे हैं, एक ऑनलाइन, एक आपका प्लस का प्रोग्राम है और एक आइकॉनिक है। आइकॉनिक बेस्ट प्रोग्राम है फ्रेंड, क्योंकि स्टडी के साथ साथ आपको प्रॉपर गाइडेंस भी दिया जाता है इसमें, और डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज होंगे, अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिलेगा फ्रेंड इसमें। और मेरा नाम फ्रेंड Rajesh Kumar Sharma है, पिछले 18 वर्षों से सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहा हूं और हर लेवल पर prelims, मेंस, इंटरव्यू सभी लेवल पर गाइड करता हूं फ्रेंड। काफ़ी लोगों का सिलेक्शन हुआ है, आप भी उनमें शामिल हो सकते हैं। और मेरे टेलीग्राम लिंक को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो इसमें आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, सारे नोट्स वगैरह सारे आपको मिल जाएंगे फ्रेंड इसमें। और आप ज्वाइन करते हैं, प्लस है, आइकॉनिक है, अगर आप ज्वाइन करते हैं तो इंडिया के टॉप एजुकेटर से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा फ्रेंड। और इतने सारे कोर्सेज चल रहे हैं इसमें। और फी जो आपका फ्रेंड है, प्लस की जो फी है, तो प्लस की जो फी है 12 मंथ्स की ये 49,500 है। मेरे कोड का इस्तेमाल करें RKS10, इसमें 44,550 पे करना होगा। और 24 मंथ्स का जो कोर्स आपका है 72,000 है, इसमें आपको 64,800 पे करना होगा। और इसको EMI के थ्रू पे कर सकते हैं। 12 मंथ का जो आपका है 3,600 और 24 मंथ्स का आपका 2,600। और आइकॉनिक जो आपका फ्रेंड कोर्स है, ये इसका फी है 64,000 12 मंथ्स के लिए, और इसमें मेरे कोड यूज करेंगे RKS10 तो आपको 57,600 पे करना होगा। और ये आपका 24 मंथ्स का आइकॉनिक जो है 99,000 का है, इसमें आपको 89,100 पे करना होगा। इसको EMI में पे कर सकते हैं 4,100 और इसमें आपको 5,300। और इसमें ऑप्शनल भी आपका फ्रेंड अलग से ऑप्शनल भी है, सारे अवेलेबल हैं, ऑप्शनल में एडमिशन ले सकते हैं आप। और इसमें भी मेरे कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा फ्रेंड। ये 6 मंथ का है, 12 मंथ्स का है, 24 मंथ्स का है, 36 मंथ का है, तो मेरे कोड का इस्तेमाल इसमें आप कर सकते हैं फ्रेंड। और मेरे कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको बिल्कुल निराशा नहीं होगी, बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, सारे नोट्स वगैरह, पर्सनल गाइडेंस आपको अवेलेबल होगी। तो हम लोग टॉपिक पर आते हैं और टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। आज के, आज का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो आज का टॉपिक है फ्रेंड गंगा नदी के लिए ई प्रवाह मानदंड। तो ये क्या है, इस पर हम लोग सबसे पहले चर्चा करेंगे। और इसी तरह से फ्रेंड इसको ज़्यादा आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और ये इन्वायरमेंट का आपका मैं पूरा series लेके आ रहा हूँ करंट अफेयर के लिए। और ये जब तक आपका एग्जाम 2021 में, जब तक एग्जामिनेशन के पहले तक जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जैसे अभी चर्चा में आपका दो रामसर साइट आपका है, एक उत्तराखंड में और एक आपका बिहार में, पेंटानल काफ़ी अभी चर्चा में बना हुआ है, ठीक है। तो बहुत सारे पेंटानल वेटलैंड काफ़ी चर्चा में बना हुआ है फ्रेंड। तो बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो वर्ल्ड लेवल पर चर्चा में है, राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में है, नेशनल लेवल पर। तो इन्वायरमेंट के अंतर्गत जो भी इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है, महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, मैं शेयर करूंगा आपके साथ कि 2021 के लिए आप जब UPSC का प्री देने के लिए जाएं तो कोई भी प्रश्न आपका नहीं छूटे छूटा फ्रेंड, नहीं बिल्कुल नहीं छूट पाए। और इसकी इसी तरह से मैं इंडियन पॉलिटी में आपके लिए लेके आऊँगा फ्रेंड, और इसी तरह से आपका इंडियन इकोनॉमी में करंट पूरा लेके आऊँगा, और आपका ज्योग्राफी में जो करंट डेवलपमेंट है फ्रेंड उसके बारे में चर्चा करेंगे, और इन्वायरमेंट में तो कर ही रहा हूँ। तो लाइक शेयर मैक्सिमम करते रहें फ्रेंड और थोड़ा सपोर्ट करें। सबसे पहले इसमें आपका है कि राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, ठीक है, national mission for clean Ganga, ठीक है। तो राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन द्वारा अधिसूचित ई प्रवाह मानदंडों को दिसंबर 2019 से लागू कर दिया गया है फ्रेंड। और केंद्रीय जल आयोग, ठीक है, सेंट्रल वाटर कमीशन के अनुसार गंगा की जो सहायक नदियां हैं इनके ऊपरी भाग में अवस्थित करीब करीब 11 जल विद्युत परियोजनाओं में से चार गंगा पारिस्थितिक प्रवाह मानदंडों का उल्लंघन कर रही है, ठीक है। मतलब जो 11 वाटर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो प्रोजेक्ट है उसमें से चार है ये इकोलॉजिकल जो पैरामीटर है उसका क्या कर रही है, उल्लंघन कर रही है फ्रेंड। तो पर्यावरणीय प्रवाह का आशय क्या होता है, ठीक है। तो पर्यावरणीय प्रवाह का आशय यह है कि इकोसिस्टम, इकोसिस्टम आप जानते हैं जहां पर आपका बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट होता है, बहुत प्रकार के इकोसिस्टम होते हैं। तो इकोसिस्टम का एक स्ट्रक्चर होता है, बायोडायवर्सिटी पाया जाता है फ्रेंड, अलग अलग प्रकार के स्पीसीज पाई जाती हैं। तो इकोसिस्टम की जो संरचना है एवं फंक्शन है एवं कार्य है तथा इस पर जो प्रजातियों जो स्पेसीज डिपेंडेंट है, स्पेसीज जो रहते हैं उनके संरक्षण के लिए मिनिमम वाटर चाहिए, मिनिमम वाटर का फ्लो चाहिए, ठीक है। तो मिनिमम वाटर का फ्लो चाहिए, इसी संदर्भ में इस फ्लो को बनाए रखने का मतलब है, इसको बनाए रखना, यही आपका क्या है, ई फ्लो पैरामीटर, ई प्रवाह मानदंड। मतलब अगर मिनिमम वाटर फ्लो नहीं है तो इकोसिस्टम ब्रेकडाउन हो जाएगा, इकोसिस्टम ब्रेकडाउन होगा, सारे स्पेसीज खत्म हो जाएँगे, इकोसिस्टम खत्म हो जाएगा। तो ये इसका मेन कॉन्सेप्ट आपका फ्रेंड है। और न्यूनतम प्रवाह को बनाए रखते हुए नदियों की पारिस्थितिक गुणवत्ता, जो इकोलॉजिकल क्वालिटी है, उसको बनाए रखना मतलब रखा जाना चाहिए। और नदियों को ड्राउट मतलब ड्राई सूखने नहीं देना चाहिए फ्रेंड, और या उनके अपवाह तंत्र, उनका जो ड्रेनेज सिस्टम है, उसके जो जल विज्ञान और इकोलॉजिकल जो वर्क सिस्टम है उसके कंजर्वेशन के लिए जो भौतिक अवस्थाएँ हैं उसमें परिवर्तन किया जाना चाहिए। तो ये इसका मेन इसका उद्देश्य है फ्रेंड। और ई प्रवाह मानदंड जो है इस नदी को प्राकृतिक रूप से स्वयं को स्वच्छ रखने और जो एक्वेटिक बायोडायवर्सिटी है उसके संरक्षण के लिए, नदी को कैपेबल बनाने के लिए बांधों और बैराज, जो बाँध हैं, जो बैराज हैं, वहाँ से जो निर्मुक्त, जो मतलब जो, जो वाटर निकलने वाली है, जो जल राशि है, उसका निर्धारण किया जाता है फ्रेंड। तो ये एक इंपॉर्टेंट है कि गंगा नदी के लिए ई प्रवाह मानदंड बनाया गया है। इसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य क्या है, इकोसिस्टम को के बैलेंस को बनाए रखना, बायोडायवर्सिटी को बनाए रखना, स्पेसीज को बनाए रखना। तो ये इसका मेन उद्देश्य फ्रेंड। और ई प्रवाह मानदंड इस नदी को प्राकृतिक रूप से स्वयं को स्वच्छ रखने, नेचुरल रूप से, तथा इसकी जो एक्वेटिक बायोडायवर्सिटी है, कंजर्वेशन ऑफ एक्वेटिक बायोडायवर्सिटी, नदी को बाँध बैराज से जो वाटर फ्लो को का निर्धारण करना है फ्रेंड। तो ये मेन आपका इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट है गंगा नदी के लिए ई प्रवाह मानदंड, जो एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन था जो मैंने आपसे शेयर किया फ्रेंड। और फिर मैं आपके लिए नेक्स्ट कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर आऊंगा। और मेरे कोड का इस्तेमाल करें एडमिशन के लिए, Subscription के लिए। RKS10 मेरा कोड है, 10% इसमें आपको डिस्काउंट मिलेगा फ्रेंड। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें फ्रेंड। और प्लस का को प्लस, प्लस कोर्स है, आइकॉनिक कोर्स है, आइकॉनिक बेस्ड कोर्स है फ्रेंड, जिसमें आपको स्टडी के साथ साथ प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा। या प्लस है, आइकॉनिक है, लेकिन एडमिशन आप 2 साल के लिए लेना फ्रेंड, क्योंकि एक साल तो एग्जाम का पैटर्न होता है और एक साल आपको तैयारी में समय लगती है, तो इसी कारण से 2 साल का ज्वाइन करें और बेहतरीन तरीके से आपको अपने आप को स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं। एक क्लियर कट आपको रोडमैप मिलता है। एडमिशन के लिए आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको ईएमआई के थ्रू भी पे कर सकते हैं और घर बैठे अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो Unacademy बेस्ड है फ्रेंड, बिल्कुल अनपैरेलल ऑर्गेनाइजेशन है, एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, बिल्कुल ज्वाइन करें अपने घर बैठे अपने टेबल से आप पूरी तरह से UPSC की तैयारी कर सकते हैं और सभी हम लोग पूरी तरह से गाइड करेंगे। मेरे कोड का जरूर इस्तेमाल करना RKS10। तो okay bye, see you, all the best friend. फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ पर्यावरणीय समसामयिकी के प्रोग्राम के अंतर्गत। Okay bye, see you.